Hello everyone, welcome to our company Bharat Enterprises, जो कि Sriganganagar Rajasthan में है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Topland ब्रांड के 15 KVA three phase PTO generator के बारे में, जो कि ये गियर बॉक्स टाइप Generator है, जिसका यूज़ Tractor की हेल्प से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने में होता है, जिससे कि आप 10 एचपी तक की मोटरों को रन कर सकते हैं। और दोस्तों, वीडियो में हम इस pto generator का लाइव टेस्ट भी करेंगे कि इसकी रियल में क्या परफॉर्मेंस रहती है, जिससे कि आपको बहुत बढ़िया से क्लियर हो जाएगा कि ये Generator आपके लिए वर्थ इट है या नहीं। तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इस Generator में Topland ब्रांड का 15 KVA three phase transformer type alternator लगा होता है, जो कि पर फेज 20 एम्पियर तक का लोड जनरेट कर सकता है। और ये एक ट्रांसफार्मर टाइप अल्टरनेटर है जो कि प्योर कॉपर वायर की वाइंडिंग से बना होता है। तो ये लोड पर वोल्टेज भी स्टेबल रखता है, जिससे कि Tractor बिल्कुल स्मूथ चलता है और Tractor फ्यूल काफ़ी कम लेता है। और ये एक गियर बॉक्स टाइप Generator है, जिसमें कि ये वन इंटू फोर रेशियो का गियर बॉक्स लगा होता है, जो कि एक शाफ्ट की हेल्प से Tractor से कनेक्ट हो जाता है। और जब Tractor की पीटीओ एक बार राउंड लेती है तो अल्टरनेटर को चार राउंड मिल जाते हैं, जिससे कि Tractor के 375 आरपीएम पर ही अल्टरनेटर को 1500 आरपीएम पूरे हो जाते हैं। यही रीज़न है कि gear box type alternator belt driven alternator से कम तेल पीते हैं और उनसे ज़्यादा एफिशिएंट होते हैं और इसकी मेंटेनेंस भी काफ़ी कम रहती है। बेल्ट ड्रिवन Generator को लॉन्ग टाइम रन करने से उसकी बेल्टें गर्म हो जाती है और बेल्टों की लाइफ घट जाती है। और अगर बेल्ट वगैरह में कोई कपड़ा वगैरह फंस जाए तो मशीनरी को भी काफ़ी बड़ा नुकसान हो सकता है और का नज़दीक काम कर रहे ऑपरेटर को भी नुकसान पहुंच सकता है। लेकिन गियर बॉक्स टाइप Generator में ऐसा कोई भी रिस्क बिल्कुल भी नहीं रहता है। और गियर बॉक्स में ऑयल रहता है, जिससे कि इसको लॉन्ग टाइम रन करने से भी इसमें गर्म होने की किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आती है। और दोस्तों, इस complete gear box type generator पर आपको एक साल की फुल वारंटी मिलती है। और अगर बात करें इस pto generator की प्राइसिंग की, तो विद जीएसटी इसकी प्राइसिंग रहती है सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपये। और आप इसे हमारे व्हाट्सअप नंबर nine four six two eight nine seven two four seven पर मैसेज या कॉल के थ्रू इसे ऑर्डर कर सकते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको वीडियो में कहा था कि इस Generator का हम लोड टेस्ट करेंगे, तो इसके साथ हम एक Tractor को कनेक्ट कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि पीटीओ शाफ्ट की हेल्प से हमने इस Generator को इस Tractor के साथ में कनेक्ट कर लिया है। तो चलिए दोस्तों, इस Generator का हम वाटर लोड चेक करते हैं।
Gearbox oil
लेकिन यार।
ओवरलोड हो गया, ओवरलोड हो गया, ऊपर कर दो। बीच ऊपर घालना ही नहीं।
और रबड़ तो पासे हो रबड़ तो पासे हो।
थोड़ा वो उत्ते रखो ना तुम।
तो वहाँ वाली तो जल्दी है वहाँ तो जल्दी है। रबड़ तो पासे है, रबड़ तो पासे है, पासे है।
तो जैसा कि दोस्तों आपने वीडियो में देखा कि इस Generator ने पर फेस 20 एम्पियर तक का लोड बिल्कुल इजीली कैरी कर लिया था, वो भी बिना दबे हुए, बिना किसी वाइब्रेशन के। तो इस बात में कोई दोराई नहीं है कि यह Generator अपनी प्राइस रेंज में बेस्ट Generator होने वाला है और आप इस Generator की हेल्प से 10 एचपी तक की मोटरों को बिल्कुल ईजिली रन कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और इन फ्यूचर ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल Bharat Enterprises को सब्सक्राइब कीजिए।